एशिया के सबसे बड़े इंटर कॉलेज खेल महोत्सव का आयोजन IIT में होने वाला है उद्घोष। और ये सिर्फ खेल नहीं होगा बल्कि खेल भी होगा और साथ में एंटरटेनमेंट भी। पूरी उद्घोष की टीम हमारे साथ मौजूद है, उनसे जान लेते हैं कि इस बार क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं और ऐसा क्या खास होने वाला है इस बार के उद्घोष में, जिसके लिए सिर्फ Kanpur से नहीं बल्कि बाहर से भी बहुत सारे स्टूडेंट्स आने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं। एशिया का सबसे बड़ा खेल महोत्सव आप लोग कहते हो इसको, इंटर कॉलेज खेल महोत्सव है, स्पोर्ट्स इवेंट है। कितनी टीमें आ रही हैं, कितने बच्चे आते हैं, कितने स्पोर्ट्स होते हैं, थोड़ा सा बताइए हमें।
जी, ये हमारा आयोजन, मेरा नाम प्राची है।
सबसे पहले नाम भी बता दीजिए।
ये उद्घोष जो है हमारा चार से छः अक्टूबर तक आयोजित होगा और इसके अंदर उन्नीस से ज़्यादा स्पोर्ट्स के इवेंट्स होंगे और कल्चरल नाइट्स भी होंगी और साथ में पचास से ज़्यादा कॉलेजेस जिसमें आई आई टीज़, आई आई एम्स और बाकी प्राइवेट कॉलेजेस भी पार्टिसिपेट करते हैं। और बाकी काफ़ी लाइक ज़्यादा ढाई हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है वो हमारे स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करते हैं और पंद्रह से बीस हज़ार जो है हमारे कल्चरल इवेंट्स का मज़ा लेने के लिए आते हैं।
यानी कि पूरा एक तरह से इसीलिए आप लोग कहते हो कि एशिया का सबसे बड़ा खेल महोत्सव है, सबसे बड़ा स्पोर्ट्स इवेंट है, लेकिन खेल के साथ साथ अगर थोड़ा सा एंटरटेनमेंट हो जाए तो उसका मज़ा ही अपना अलग होता है। क्या है एंटरटेनमेंट के लिए?
एंटरटेनमेंट के लिए हम हर अ, तीनों दिन रात में इवेंट्स ऑर्गेनाइज कराते हैं, जिसमें फोर्थ फोर्थ की नाइट से शुरुआत होती है। उस दिन हमारा एक बैंड नाइट होता है। बैंड नाइट के साथ साथ साइलेंट डिस्को भी होता है। साइलेंट डिस्को हमारा योगा रूम में होता है और बैंड नाइट ओपन एरिया में होती है। उसके बाद पाँच को हमारा मिस्टर उद्घोष होता है शाम में, और रात में एक ईडीएम नाइट ऑर्गेनाइज कराई जाती है जो डिस्को नाइट होती है। उसके अलावा छः की छः की शाम में क्लोजिंग सेरेमनी है। उसके अलावा इंटरटेनमेंट के लिए सबसे मेन इवेंट बॉलीवुड नाइट छः की शाम को ऑर्गेनाइज कराई जाती है, जिसमें कोई बड़ा आर्टिस्ट आके परफॉर्म करते हैं लाइक अ कॉन्सर्ट।
और बट ऑब्वियस सी बात है कि उस बड़े आर्टिस्ट का नाम आप अभी नहीं बताओगे?
आप आ, अभी नहीं, एक दिन पहले ही रिवील होंगे सारे नाम्स।
अच्छा ये बताइए, अभी आपने कहा साइलेंट डिस्को, हम लोग ने एक फिल्म देखी थी जिसमें साइलेंट डिस्को पूरा अपना कान में ऐसे लगाते, वैसे कुछ होता है क्या?
हाँ हाँ बिल्कुल वैसे ही होता है। पूरा डीजे सेट होता है और सारे हेडफोन्स लगा करके हेडफोन्स लगाए हुए होते हैं और वैसा होता है।
अभी हम लोग सुन रहे थे कि स्पोर्ट्स इवेंट जो हैं वो कुछ स्पोर्ट्स इवेंट पहली बार हो रहे हैं, जैसे खो खो है और एक आप लोगों ने बताया था कि एक्वेटिक्स और एक विमेन बॉडी बिल्डिंग, ये भी शायद आप लोग के होने वाला है। तो सबसे बड़ी चीज़ तो ये कि खो खो बहुत पुराना हम लोग के गांव से जुड़ा हुआ खेल है, लेकिन धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है, विलुप्त होता जा रहा है। उसको IIT, क्योंकि IIT बहुत बड़ा संस्थान है, बहुत टेक्निकल है, उसमें खो खो को लाने के पीछे मकसद क्या था, क्या सोच थी उसको लाने के पीछे?
देखिए, ऐसा होता है हर साल आ, स्पोर्ट्स आ,
जी आप बोलो।
ठीक है। एक्चुअली हम हर साल कुछ ना कुछ नया लाना चाहते हैं उद्घोष में कि कुछ ना कुछ हम नया लोगों को पेश करें कि ताकि वो आ, कुछ जो चीज़ें जैसे आपने कहा कि खो खो विलुप्त हो चुका है, अभी खो खो की कोई टीम्स, हम भी जब लोगों को अप्रोच कर रहे हैं तो इतनी टीम्स मिल नहीं रही, बट हम चाहते हैं कि इस बार हम कुछ नया लेके आएँ ताकि धीरे धीरे हम स्पोर्ट्स बढ़ाते जाएँ और लोग पार्टिसिपेट्स करते जाएँ। हमारा एक जो जितने पार्टिसिपेंट्स हैं ढाई हज़ार, उस संख्या को हम और बढ़ाएँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ते जाएँ और जो चीज़ें विलुप्त हो रही हैं उनको हम विलुप्त ना होने दें और उनको बढ़ाएं आगे।
और विमेन बॉडी बिल्डिंग के पीछे क्या है? महिला सशक्तिकरण की तो हम लोग बात करते ही हैं कि females are very strong and they are strong, लेकिन जो बॉडी बिल्डिंग की बात हो रही है और स्पेशली फीमेल्स बॉडी बिल्डिंग, उसके पीछे क्या सोच है कि मतलब इसमें आगे आना चाहिए, ऐसा सोचते हैं तो?
जी, ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि इसके अलावा हम दो चीज़ें और कराते हैं, वेट लिफ्टिंग और पावर लिफ्टिंग। उसमें हम हर साल देख रहे हैं कि लड़कियों की संख्या बढ़ती जा रही है, लड़कियां और आना चाहती हैं और खेलों में भाग लेना चाहती हैं। कुछ कुछ लड़कियां, पिछले साल हमारे पास वेट लिफ्टिंग में इतनी लड़कियां नहीं थी, बट इस बार वेट लिफ्टिंग में हमारे पास और लड़कियां आई। इस चीज़ को देखते हुए हमने सोचा क्यों ना हम जो मिस्टर उद्घोष लड़कों के लिए हो होता आया अभी तक, उसको हम क्यों ना लड़कियों के लिए भी बढ़ाया जाए, क्योंकि लड़कियों की इतनी देखते हुए कि लड़कियां इतनी उत्साहित हैं इन चीज़ों में पार्टिसिपेट करने के लिए, तो हमने इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उस चीज़ को और बढ़ाना चाहा कि दो स्पोर्ट्स हमारे पास ऑलरेडी हैं, क्यों ना हम एक तीसरी चीज़ और बढ़ाएं जिसमें और लड़कियां आ सकें।
मतलब लड़कों का जितना भी फील्ड है उस सब में आप लोग चले जाओगे, बहुत अच्छी बात है। बचा क्या है? कल्चरल इवेंट्स हो गए हैं, स्पोर्ट्स हो गया है, अब ऐसी कौन सी चीज़ बची है जिसके लिए लोगों को जाना चाहिए?
सर हमारा प्री फेस्ट इवेंट बताया बचा है जो सबसे मेन है यूनॉस्क, एक स्कूल लेवल क्विज कंपटीशन है। ये पाँचवीं क्लास से बारहवीं क्लास तक होता है, दो फेज़ों में होता है। सर ये क्विज़ कराने का मेन मकसद ये है कि स्टूडेंट्स को जो छोटी आयु में होते हैं उनको जेई, नीट और अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के रूबरू कराने का सर। तो इसमें सर इस बार हमारे दो सेशंस हुए हैं, एक UPSC AIR CSC AIR one Aditya Srivastava sir, इन्होंने टॉक शो लिया था स्टूडेंट्स का, और दूसरे चीफ गेस्ट थे हमारे mister Aditya sorry Ashish Arora sir, ये फिजिक्स गैलेक्सी के ऑथर थे सर। इन्होंने बच्चों के जो भी डाउट्स थे जेई के वो सारे एड्रेस करे थे। और सर इसमें आ, हमारे फिफ्थ टू ट्वेल्थ तक हो गया सर, और फिफ्टी थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट करा है यूनॉस्क में, अभी तक बेनिफिटेड रहे हैं, और थाउजेंड प्लस स्कूल्स को हमने बेनिफिटेड करा है इससे सर। और सर इस बार हमने जो हर पूल है, हमारे चार पूल होते हैं सर, उसमें से टॉप थ्री स्टूडेंट्स को हम IIT कैंपस में इनवाइट कर रहे हैं, उनको सर एड्रेस करेंगे हम, हमारे चीफ गेस्ट सर उनको मेडल, सर्टिफिकेट और इलेक्ट्रॉनिक गुडीज से सर आयोजित नवाजित किया जाएगा।
आज कहते हैं कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क रहता है, यानी आपको अपना बॉडी और माइंड दोनों ही अच्छा करने की ज़रूरत है, फिट करने की ज़रूरत है। तो अगर बॉडी को फिट करना है तो उसके लिए स्पोर्ट्स है, अगर माइंड को फिट करना है तो उसके लिए क्विज़ है, और अगर दिल को फिट करना है तो उसके लिए कल्चरल इवेंट्स है। तीनों को लेके आइए और उद्घोष का इंतज़ार करिए। अनुराग अग्रवाल, TV9 Kanpur.